तो आगे बढ़ेगे बनीपूर तशदुद पर आज भी पारलेमेंट के दोनों एवामनों में हंगामे के आसार है अपोजिशन का डेलेगेशन दो दिन तक खालात के जायजा लेने के बाद दिली लोटा है एक के सरकार ने पारलेमान ने कई सवाल भी उठा हैं और सरकार पर संगीन जामायत किया है तो वहीं सरकार ने वाज़े किया है कि अपोजिशन चर्चा करने के बजाए चर्चा में बने रहने की कोशिश कर रहा है जिससे परिशानी का हल नहीं हो सकता मनिपूर पर सियासत कौन कर रहा है और मनिपूर के हालाद कैसे सुधरिंगे इसे लेकर ब्लेम गेम उरूज पर है दो दिन के मनिपूर दौरे से लोटे आई एंडियाई के अरकाने पार्लिमेंट के संसत पहुशने पर हंगामा होना तैह है यह सदन चलाने की आपिल भी कर रहे हैं आप लोगों की बदोलत हमारे हिंदूस्तान की सरकार को ज़्यादा देर ना करते हुए हमारे अविस्वास पस्ता को सिकारते हुए जल से जल मनिपूर की हाल निकलने के कोई चर्चा होना चाहिए क्योंकि मनिपूर की हाल दिन पे दिन बिगठते जा रहे हैं इसमें हमारे देश की देश की हमारे सिकूरिटी की खत्रप पैदा होते जा रहे हैं तो इसके मद्दे नजर सम मिल के हम प्रयास करेंगे कॉंग्रेस अपने गिरेबान में जांकर देखे किसी भी परधान मंत्री ने आज तक मनिपूर कभी भी हिंसा हुई जब सैंकडो लोगों की हत्याएं मनिपूर में उस समय की गई तब भी कॉंग्रेस के समय कोई परधान मंत्री नहीं बोले कोई ग्रह मंत्री नहीं बोले किवल एक बार ग्रह राज्ये मंत्री ने ब्यान दिया था ये देश को जानना बहुत अवश्यक है क्योंकि विपक्ष का चेहरा साफ नजर आना चाहिए कि ये किवल राजनिती करने का प्रयास करने हैं चर्चा में रहने का प्रयास करने हैं चर्चा नहीं करना चाहते चर्चित होने का प्रयास करने हैं अपोजशन लोकसभा में पहले ही अदमयात्मात की तहरीक दिख चुका है मगर चर्चा की तारीख अभी तक तैं नहीं है ऐसे में मनिपुर जाकर 21 आकी ने पालेमान ने जो देखा उसके बाद एवान कैसे चलेगा इसे लेकर भी कई सवाल है हालात खौफनाक, दर्दनाक, पीरा दायक, सामुहिक पीरा का च्छन है और देश को एक स्वार में संदेश देना होगा कि ये पीरा व्यक्तिगत भी है और सामुहिक भी है संसत को किस प्रकार टप करना है, पार्लेमेंट को किस प्रकार से बंद करना है यही उनकी रणनीती रहेगी सल्यूशन किस प्रकार से सॉल्व करना है यह उनकी रणनीती नहीं रहेगी सुल्जाना यह कभी रणनीती नहीं रहती है उल्जाना यही उनकी रणनीती रहती है यह चिंता का विश है और दुख का विश है मनीपूर से लौटे आईन डिया के MP ने वाज़े किया है कि मनीपूर के हालाद पर पूरी रिपोर्ट पारलिमेंट में पेश की जाएगी मरकज और रियासत की खामिया बताई जाएंगी लोगों के जो मतालबे हैं वो भी सरकार के सामने रखे जाएंगे अरकाने पारलिमेंट का दावा है कि मनीपूर में हालाद बहुत खराब है लोगों को राशन और दवाया नहीं मिल पा रही है लोग एक दूसरे पर यकिन नहीं कर पा रही है आईन डियाए के MP ने ये भी दावा किया कि अगर जल्द हल नहीं निकलता तो मुल्क की सिक्यारिटी को भी खत्रा हो सकता है